3, 2, 1 तो हम यहाँ सारी डीटेल्स लेकर आए हैं याद रखना ये एक्जाम सिर्फ एक फॉर्मालिटी नहीं है ये तुम्हारे लीगल करियर के लिए बहुत इंपॉर्टन स्टेप है सिलिबस समझने से लेकर इंपॉर्टन डेट्स तक हम तुम्हें पूरी तरह से तयार करेंगे तो चलो सीट पेल्ट बांधलो और शुरू करते हैं अगर एक्साइटेड हो तो लाइक बटन जरूर दबाओ और अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करो सबसे पहले इंपॉर्टन डेट्स की बात करते हैं अप्लिकेशन्स तीन सितंबर से खुलेंगे और अप्लाई करने की आखरी तारीख 25 अक्टूबर है फी पेमेंट 28 अक्टूबर तक करना है और करेक्शन्स 30 अक्टूबर तक किये जा सकते हैं एक्जाम 24 नवंबर को होगा और अड्मिट कार्ड 18 नवंबर से मिलेंगे अब eligibility की बात आपके पास bachelor's degree in law होनी चाहिए या आप law के final year में होने चाहिए age limit नहीं है syllabus के बारे में आपको constitution, IPC, CRPC, CPC, Administrative Law, Evidence Act वगेरह सब आना चाहिए application fee, RS-3500, e-challenge, debit card, credit card या net banking से payment कर सकते हैं documents जो चाहिए तस्वी और बार्नावी की certificates law degree, passport size photo, signature, enrollment certificate और category disability certificates अगर है तो सब समझ में आया? बहुत बढ़िया अब जाओ और exam खोर दो